आज के डेट में देश में बहुत ज़्यादा metro construction हो रही है, लेकिन अगर आप देखो तो भारत में ज़्यादातर जो metro सिस्टम्स बन रही है वो एलिवेटेड वायडक्ट्स या ब्रिजेस के ऊपर बनाई जाती है, जबकि बहुत कम metro ऐसी है जिनको underground tunnels में से बनाया जाता है। क्यों इंडिया में रोड ट्रैफिक को डिसरप्ट करते हुए और दुनिया के ट्रेंड से थोड़ा अलग चलती हुई एलिवेटेड सेक्शंस पर ज्यादा ध्यान दिया जाता है और underground पे नहीं? इन चीजों के बारे में आज हम जानेंगे। सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर जो इंडिया कंसिडर करता है अपने metro बनाते समय वो है कॉस्ट। हमें सस्ते से सस्ते में ज्यादा से ज्यादा लोगों को urban transit प्रोवाइड कराना है और यहीं पर underground metro अच्छा ऑप्शन निकल कर नहीं आती, क्योंकि ये एलिवेटेड ट्रैक से बहुत ज्यादा महंगी होती है, जहां पर एलिवेटेड ट्रैक बनाने में पर किलोमीटर 150 टू 200 करोड़ रुपीस का खर्च आ सकता है, वहीं पर underground ट्रैक्स 450 से लेकर 500 करोड़ रुपीस पर किलोमीटर की कॉस्ट तक चले जाते हैं। और delhi metro के अंदर कुछ सेक्शंस ऐसे भी है जहां पर 550 करोड़ रुपए पर किलोमीटर के हिसाब से ट्रैक्स बनाए गए हैं। अब इसके पीछे मल्टीपल रीजंस है कि ये कॉस्ट क्यों बढ़ता है एलिवेटेड के कंपैरिजन में। Underground metro में ज्यादा कंस्ट्रक्शन मटेरियल का इस्तेमाल होता है, ज्यादा टाइम लगता है tunnels को बनाने के लिए, जिसकी वजह से लेबर, मशीन, एनर्जी कॉस्ट बढ़ती है। उसके अलावा सेफ्टी में चीजों का ज्यादा ध्यान रखना पड़ता है, एनवायरमेंटल कंट्रोल जिसके अंदर फ्लडिंग की रिक्वायरमेंट हो गई, सॉफ्ट सॉइल के बारे में चीजों को ध्यान में रखना हो गया, ये चीजें कंस्ट्रक्शन को ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड बनाते हैं, जिसकी वजह से underground सेक्शन ज्यादा डिफिकल्ट बनते हैं। लेकिन ये कॉस्ट सिर्फ कंस्ट्रक्शन के टाइम पे कंसिडर नहीं की जाती है एलिवेटेड या underground सेक्शंस के अंदर। Underground सेक्शंस जब कंप्लीट हो जाते हैं उसके बाद में भी एलिवेटेड सेक्शन से बहुत ज्यादा महंगे होते हैं चलाने के हिसाब से। पहली बात तो underground सिस्टम्स के अंदर पूरा का पूरा टनल वेंटिलेशन सिस्टम या टीवीएस इंस्टॉल करना पड़ता है और एनवायरमेंटल कंट्रोल सिस्टम या ईसीएस इंस्टॉल करना पड़ता है। यानी ऐसे हो गया कि hundreds of kilometres of tunnels के अंदर बेसिक एयर कंडीशनिंग हो गई, स्मोक बाहर निकालना, ओडर बाहर निकालना, फ्रेश एयर सर्कुलेशन रखना, ऑक्सीजन लेवल्स मेंटेन करना, इन चीजों के लिए बहुत ज्यादा एनर्जी का खर्च होता है। इसके अलावा जो मेंटेनेंस होता है underground tunnels के लिए वो भी ज्यादा होता है। छोटी मोटी लीक को इग्नोर नहीं किया जा सकता। जो यहाँ पर वायरिंग्स होती है, जो इलेक्ट्रिकल सिस्टम्स होते हैं, उनको टनल में अलग अलग जगह से अप्रोच करने के लिए पूरे टनल को सरपास करना पड़ता है, जो कि एलिवेटेड सेक्शन में ज्यादा ईजी होता है। और इसकी वजह से ट्रेन यहाँ पे चलाना भी ज्यादा डिफिकल्ट बन जाता है और overall day to day running cost किसी भी underground metro सेक्शन की ज्यादा होती है कंपेयर टू elevated metro. सस्ती चीजें कहां पर आ जाती है एलिवेटेड सेक्शन के बारे में तो हम बात करें तो आज जो इतनी फास्ट Metros बन रही है वो पूरे के पूरे सेक्शन में बनती है, कहीं पर दूसरे में पीस बनता है गर्डर पियर वगैरह और वो आके डायरेक्टली इंस्टॉल कर दिया जाता है। इसके बाद में जो ओवरऑल metro है वो किसी नॉर्मल ट्रेन की तरह उसके ऊपर बन सकती है। स्टेशन जो है वो डायरेक्टली एक बहुत बड़े बिल्डिंग की तरह बनाए जा सकते हैं जमीन के ऊपर, जबकि underground में जमीन को डिस्टर्ब करना पड़ता है। अब दूसरा जो इशू आता है कॉस्ट से अलग, वो है कंस्ट्रक्शन इश्यूज से। तो दोस्तों मैंने आपको ये तो समझा दिया कि कॉस्ट वगैरह कहाँ पे आ रहा है, किन चीजों की वजह से आ रहा है, लेकिन कंस्ट्रक्शन में डिफिकल्टीज टेक्निकल लेवल पे कहाँ आती है वो देखते हैं। कई बार अगर पैसों का इशू ना भी हो तो सिर्फ कंस्ट्रक्शन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ सकती है, इसके वजह से चीज़ों को एलिवेटेड रखा जाता है underground के जरिए। फॉर एग्जाम्पल, जब दुनिया के अंदर पहले Metros बन रहे थे तब ज्यादातर उनको underground ही बनाया गया था। वो इसलिए था क्योंकि उस समय पर कट कवर मेथड का इस्तेमाल किया जाता था। कट कवर का मतलब यह है कि किसी रोड के नीचे अगर टनल बना रही है तो पूरे के पूरे रोड को खोद दिया जाएगा टनल के डेप्थ तक, वहां पे फिर ब्रिक्स या फिर कंक्रीट से टनल बनाई जाएगी और उसके ऊपर फिर से चीजें भर के नॉर्मल रोड को ऊपर बना दिया जाएगा। लेकिन आज के डेट में जो सिटीज बढ़ चुकी है वहां पर नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल हो गया है कि आप tens of kilometres of road को इस तरीके से खोद के वहां पे सालों तक metro बनाए। जो टीबीएम मशीन्स होती है वो भी जहां से metro के लिए अंदर छोड़ी जाती है वो बहुत ज्यादा स्पेस अक्वायर करती है। इसके अलावा हर स्टेशन के यहाँ पे जो आउटलेट्स होते हैं वो भी मेन इंपॉर्टेंट अर्बन एरियाज के अंदर जमीन ले लेते हैं, जिसके वजह से कंस्ट्रक्शन में बहुत ज्यादा टेक्निकल डिफिकल्टीज आती है अगर पैसों का हिसाब ना हो तो भी। इसका one of the best example देखना है तो मुंबई के अंदर की जो मुंबई metro लाइन थ्री बन रही है उसने कितने सारे रोड्स एंड ब्रिजेस को डिस्टर्ब किया है, ये आज मुंबई में आप ड्राइव करते समय इजीली समझ सकते हो। मल्टीपल बड़े बड़े रोड्स को चोक पॉइंट्स बना दिया गया है, लेकिन कुछ रीजंस होते हैं underground metro बनने के लिए भी ऐसे डिफिकल्ट सिचुएशंस में, उसके बारे में लास्ट में हम समझेंगे। लेकिन अगले पॉइंट के बारे में इसके पहले बात करते हैं कि क्यों underground सेक्शंस को एलिवेटेड सेक्शंस जितना बनाया नहीं जाता, और ये रीजन है सेफ्टी का। अगर metro में लगती है आग, metro ट्रेन डिस्टर्ब हो जाती है, ट्रेन जो है आगे बढ़ नहीं पा रही, तो underground सेक्शन के अंदर ये स्मोक अंदर ठहरता है तो लोगों को वो सफोकेट कर देगा। अगर आग लगती है तो लोगों के पास भागने के लिए बहुत कम ऑप्शंस होंगे, एस्केप्स नहीं होते इतने, जिसकी वजह से underground metro सेक्शंस के अंदर जो सेफ्टी के लिए बनने वाले फीचर्स है, चाहे वो क्रॉस टनल्स हो, ऊपर की तरफ बनने वाले वेंटिलेशन शाफ्ट्स हो, जो इमरजेंसी इवैक्यूएशन सिस्टम्स हो, जो ट्रेन सेट के अंदर लगे हुए सिस्टम्स हो, उनको बहुत ज्यादा अच्छा होना जरूरी है। और इन रीजंस की वजह से देश में underground metro सेक्शंस बहुत कम बनते हैं कंपेयर टू एलिवेटेड। लेकिन जो भी underground सेक्शंस बन रहे हैं उनको फिर क्यों चूज किया गया अगर इतने नुकसान है तो वो समझ लेते हैं। कभी-कभी जो एलिवेटेड सेक्शन होता है वो इतना ज्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है लैंड प्राइसेस की वजह से। अगर हम दिल्ली के कुछ प्राइम एरियाज को देखें, बेंगलोर के देखें, मुंबई के देखें, तो जमीन अक्वायर करना एक तो टेक्निकल टर्म्स पे या कॉस्ट टर्म पे इतना ज्यादा डिफिकल्ट होता है कि गवर्नमेंट को बेहतर ये होगा कि वो जमीन से कई मीटर नीचे टनल ही बना दे, क्योंकि वो कॉस्ट सारी की सारी चीजों को आउटवे कर देगा। इसके अलावा कुछ सिटीज के अंदर यूटिलिटीज का इशू बहुत बड़ा होता है। कई जगहों पर हेरिटेज रोड्स होते हैं, पुरानी पुरानी वाटर सीवेज पाइपलाइंस होती है जो कुछ मीटर्स नीचे तक जा सकती है। रोड के ऊपर अगर इस तरीके का एलिवेटेड सेक्शन बनाने के लिए पियर के लिए गड्ढे वगैरह बनाए गए तो यूटिलिटी शिफ्टिंग बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव और कॉम्प्लिकेटेड बन सकता है। साथ साथ डे टू डे जो एरिया होता है किसी सिटी का, जो इकोनॉमी के अंदर जनरेट करता है पैसा, वो डिसरप्ट हो सकता है, जिसकी वजह से underground सेक्शंस निकाले जाते हैं, जिनका one of the biggest advantage ये है कि कुछ आउट पॉइंट्स को अगर हम छोड़ दें तो underground सेक्शंस बहुत ज्यादा कम डिस्टर्बेंस के साथ में ऊपर की तरफ बनाए जा सकते हैं और ऑपरेट भी किए जा सकते हैं। रोड्स ऐसे एरियाज में जहां पर ऑलरेडी नैरो है, स्पेशली अगर हम साउथ मुंबई की बात करें जहां से मुंबई मेट्रो लाइन थ्री बन रही है, मुंबई के अकेले underground सेक्शन, वहां पे कई सारे हेरिटेज रोड्स है जो इतने चौड़े नहीं है, वहां पर एलिवेटेड सेक्शंस बनाने के लिए जगह नहीं है, तो वहां पर underground सेक्शन को चूज किया गया। और लास्टली अगर हम बात करें तो ये जनरली देखा गया है कि कंपैरेटिवली जो लाइफ होती है टनल्स वाले सिस्टम्स की वो ज्यादा होती है। साथ साथ यहाँ पर अगर ट्रेन वगैरह पुराने हो जाए, स्टेशन वगैरह पुराने हो जाए, तो उनको टाइम बाय टाइम अपग्रेड किया जा सकता है। लंदन में सौ साल से ज्यादा पुराने मेट्रो अभी भी ऑपरेशनल है, बट एलिवेटेड सेक्शंस के अंदर इन अपग्रेडेशन को करना डिफिकल्ट होता है। टनल्स जो मेन आप कह सकते हो डक्ट्स होते हैं वो कई सौ सालों तक अच्छे स्ट्रक्चरल इंटीग्रिटी के साथ में और इनफैक्ट कभी-कभी परमानेंसी के साथ में भी रह सकते हैं, क्योंकि वो जियोलॉजी का पार्ट बन जाते हैं। और ये वो रीजंस थे कि क्यों कभी-कभी कॉस्ट के अलावा भी मेट्रो underground बनाई जाती है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आपके पास कोई टॉपिक सजेशन है आप नीचे मुझे कमेंट्स में दे सकते हो। मिलेंगे अगले वीडियो में।